इस बात करेंगे जनीकूलर अनास्मोसिस के बारे में या फिर बोल दीजिए अनास्मोसिस अराउंड नी जोइंट ओके तो देखिए आपको जो लॉवर लिम्ट हमारा लॉवर लिम्ट के एक्स्रीमिटी है उसमें आपको टोटल पढ़ने हैं दो जगह पर अनास्मोसिस दो बात करेंगे इस वीडियो के अंदर and थाई रीजन में आपको पढ़ने है थ्री टैप्स के अनास्मोसिस, थ्री टैप्स के कौन से एक पढ़ना है आपको ट्रोक्रेंटिक अनास्मोसिस, एक पढ़ना है थाई में जो थाय में longitudinal anasmosis chain होती है वो पढ़नी है तो मतलब चार anasmosis हो गए पूरे के पूरे lower limb के अंदर जो की आपको पढ़ने है अब चारो का एक बार overall कर लेते हैं प्रोक्रेंट्रिक क्रूशियेट थाय में जो longitudinal chain होती है अनासmosis की जो होती है न प्रोफंडा फिमोरिस आर्ट्री की फोर पर्फॉरेटर्स तो वह भी आपस में अनास्मोस करती है तो थर्ड वाला वो हो गया and fourth हो गया हमारे पास जैनिकुलर अनास्मोसिस ओके अब हमने आर्ट्री का एक पूरा separate charge बना रखा है total systematically कौन सी आर्ट्री क्राप कहां branch देती है कितनी branch होती है और कौन सी आर्ट्री कौन से अनास्मोसिस में participate करती है तो अगर आपको lower limb आर्ट्री सारी के सारी आती है न तो आपके लिए lower limb का अनास्मोसिस बहुत ही simple है क्यों को आर्ट्री जी तो अनास्मोसिस करती है आपस में यही आर्ट्री जी तो ट्रोकरेंटिक अनास्मोसिस करेगी यही cruise sheet अनास्मोसिस बनाएगी यही थाई की जो perforator branch होती है उनका अनास्मोसिस करेगी और यही genicular अनास्मोसिस में participate करेगी मतलब overall बात यही है कि अगर आपको आर्ट्री जाती है, तो आपके लिए अनास्मोसित बहुत ही सिम्पल है, तो अभ पिसिकली इस वीडियो से पर ले आप क्या पढ़ेंगे, सारे कि सारे की सारी लोगलिम्क आर्ट्री जिसका चार्ट मैंने अभी आपको यहां बताया ही है, यह वाला चार्ट हमने साइड में आई बिटन पर डाल रखा है तो आप महां जाके आप सारा का सारा चाल देखिए उसके बाद आप अनास्मोसिस पढ़िए ताकि आपके लिए यह अनास्मोसिस बहुत ही सिंपल हो जाए तो वही यहां इहां पर वगयु सारे के सारी ड़्टियों करेंगे तो देखिए वही सच फूर्रल आर्टियी नीचा आते हैं क्या बंजाती है प्रपली टेल Sabrina理 जाने लाओ फूर्पली ड्रकार में देखियो. तो इसके बाद देखिए आपको ना पता होगा यहाँ पर क्या होगा यह होगा हमारा इंग्वाइनल लिगामेंट इंग्वाइनल लिगामेंट के पहले क्या होती है एक्स्टरनल इलियक आल्टरी जैसे ही एक्स्टरनल इलियक आल्टरी इंग्वाइनल लिगामेंट को क्रोस करती है क्या बन जाती है वो बन जाती है हमारी femoral artery तो femoral artery ने जैसे ये green green क्या है देशी इंग्वाईनल लिगामेंट क्रोस किया उतके बाद देखिए हम only वो arteries यहाँ पे ड्रो करेंगे जो की genicular anasmasis में participate करती है तो आपको बताऊगा femoral artery की एक branch होती है profunda femoris artery तो profunda femoris artery की 3 branches होती है 3 branches में से 1 होगी हमारे पास lateral circumflex femoral artery एक होती है हमारे पास medial circumflex एक होती है हमारे पास medial circumflex femoral artery और देखिए medial circumflex आगे जाके 3 parts में divide हो जाती है मतलब 3 branches देती है 1, 2 and 3 देखिए इन 3 branches को हमने जो की हमारा artery वाला चार्ट है न जो की हमने बताया था यह वाला artery वाला चार्ट इसमें सब clear कर दिया है कौनची 3 branches होती है तो पहले आप यह पढ़िए सारा चार्ट में मिल जाएगा उसके बाद देखिए आपको पताऊगा कि जो medial circumflex होती है basically वो भी 3 branches देती है एकोथी ascending एकोथी transverse एकोथी descending Sorry this is lateral lateral circumflex femoral artery यह क्या हो है medial this is medial circumflex femoral artery इसके 3 branches कौनसी है this is transverse एक होगी ascending एकोथी acetabular तो देखिए मैं pinkorate दो page का यह चलिए कर रहा हूँ बैसिकली को कि यवाला page त्षाफिण तो खाली हो गया है तो first, these are the four perforator of profunda femoris, okay देखिए, सारी naming करेंगे, okay उसके बास femoral artery क्या बनाती है, हमारी, this is poplital artery and poplital artery क्यों होती है, five branches five branches कौन सी, देखिए, basically ये होगा हमारा lateral side और ये होगा medial side, okay तो अभी इनकी five branches के नाम देखिएंगे, तो one, two, three, four four हो गई, एक जाती है, बीच में, तो होगी, total five branches उसके बास देखिए, ये artery आगे जाके, two parts में divide होती है कौन-कौन सी, posterior tbial and anterior tbial artery, okay तो ये सारा का सारा हो गया, उसके बास देखिए, इनकी छोड़ी naming कर देते है ये वाली artery का नाम क्या है, this is posterior tbial artery ये क्या है, this is anterior tbial artery उके, उसके बास देखिए, ये क्या है, this is external iliac artery ये क्या है, this is femoral artery ये क्या है, this is inguinal ligament ये क्या है, this is medial circumflex femoral artery short में लिख रहा हूँ, M, C, F, median circumflex femoral artery इसके 3 branches, this is transverse, this is ascending and this is acetabular okay, transverse, ascending and acetabular, ये 3 branches है, median circumflex की देखिए, ऐसी आ रही है, ये profunda femoris है, नीचे गई, नीचे जाने एक बार इसने 3 branches दी 1 तो दी कौन सी, ये होती है, this is lateral circumflex femoral artery okay, देखिए, ना ब्रेकल आर्टरिक भी होती है, ये प्रोफंडा ब्रेकाई आर्टरी, जैसे के ये यहां पर प्रोफंडा फिमोरिस आर्टरी है, वैसे ही, हैंड में होती है, प्रोफंडा ब्रेकाई हाथ हम बात करें आप से के बैसिकली, ये क्या है, ये प्रोफंडा फिमोरिस आर्टरी, ये वाली है, ये प्रोफंडा फिमोरिस आर्टरी अब दे ही प्रोफंडा फिमोरिस आर्टरी है, ये अच ओड़ दोथे एक होती है हमारे पास ascending एक होती है transverse branch एक होती है descending branch ओके तो this is the descending branch of lateral circumflex femoral artery ascending branch and transverse branch media circumflex की three branches कौन सी होती है this is transverse ये होती है हमारे पास ascending this is ascending and this is acetabular तो transverse ascending sorry transverse ascending and acetabular branches उसके बाद देखिए मैं propenda femoral artery को या इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि जो इसकी descending branch होती है यह participate करती है हमारे genicular anasmosis में तो नीचे जाके यह genicular anasmosis में participate करती है उसी तरह से नीचे आके देखिए इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या होता है हमारा adductoritis तो यह होगा हमारे पास यह होता है adductoritis अबबबब देखिए adductoritis के पहले क्या होती है femoral artery इसके बाद क्या बन जाती popletial artery तो अब इसे क्या बोलेंगे this is popletial artery ऐक femoral artery वसी तो प्यूनेशों सबीक्षी करेफ में सनकित कि था नियुक्षज है उसके अंदर फीमिर्स आलड यह डेन सब्सक्रीयिय। 1, 2, 3, 4 अब देखिए ये medial side है, ये lateral side है ये दोनों कहा है medial side है ये दोनों कहा है lateral side है अब ये दोनों medial है तो ये superior है या inferior है ये दोनों lateral है तो ये superior है और ये inferior है और basically इनके नाम भी ऐसे ही है इनके इसी बैसिस पे है इनकी जो naming है वह superior, inferior और medial इसी basis पर है तो basically यह बारी आल्ट्री कौन सी होगी basically medial side है, superior है तो this is superior medial क्या होगी? this is superior medial genicular आल्ट्री okay, basically यह क्या होगी? रहकी है न, this is medial है और inferior है तो this is inferior medial genicular आल्ट्री, देखिए, short में लिख रहा होगी लंबा लिखने से कोई मतलब नहीं, time crop होगीगा तो देखिए, this is inferior, INF inferior, medial, inferior है medial है, genicular मतलब देखिए न, हमने क्या बोला genicular अनास मुस्ति, इस तो जो भी आल्ट्री जहां लिखेंगे near about उन सारों का नाम क्या होगा जैनिकूलर, जैनिकूलर, जैनिकूलर जैनिकूलर या फिर यू समझ लीजिए पॉप्रप्रेटर आल्ट्री की जो ब्रांचिज होती है उनके उनमें जैनिकूलर वर्ड कॉमन है ओके, तो देखिए, इस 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 लेटरल जैनिकूलर आल्ट्री और इसका नाम क्या होगा इस वाली आल्ट्री का नाम इस वाली आल्ट्री का नाम होगा हमारे पास सुपीरियर लेटरल जैनिकूलर आल्ट्री तो यह होगी हमारे पास सुपीरियर लेटरल inferior medial and superior lateral genicular artery and inferior lateral genicular artery जी ये मतलब genicular artery genicular artery अब देखिए हमें देखना है genicular anasmosis तो basically यहाँ पे होगा basically poplital artery कहा होती poplital fossa के अंदर हमने बोला ना कि genicular anasmosis कहा होता है basically यह होता है knee joint पे इसी का दूसरा नाम है anasmosis around knee joint तो basically knee joint कहा होगा poplital fossa के आसपास होगा poplital fossa knee joint के पीछे ही तो present होता है basically हमें यहाँ सारे के सारी arteries पढ़नी है basically कौन कौन सी arteries पाटिसपेट करती है तो देखिए हमने बोला anterior tbl anterior tbl की दो branches होती है एक branch यह होगई एक branch यह होगई इन दोनों branch का नाम क्या है these are the recurrent branches इनको क्या बोलते है this is the anterior anterior recurrent branch of anterior tbl artery and this is the posterior recurrent branch of anterior tbl artery तो यह दो branch यह किसकी anterior tbl artery की इनका नाम क्या है एक होगई हमारे पास anterior और वो एक होती है हमारे पास posterior तो these are the two recurrent recurrent मतलब basically r tree उपर से नीचे जाती है लेकिन यह opposite जा रही है नीचे से उपर जा रही है देखें ना branches नीचे से उपर है तब ही बोला recurrent तो these are two recurrent branches आपको पढ़ाओ हम पढ़ते हैं elbow joint का round anasmosis recurrent and collateral anasmosis तो वहाँ भी recurrent का meaning वही है मतलब normally r tree नीचे से उपर से नीचे जाएगी बट अगर r tree नीचे से उपर जा रही है तो उसे क्या बोलेगे recurrent मतलब opposite direction में जा रही है तो these are the हाँ तो हम हमसे बात कर रहे थे कि basically entry table r tree की two recurrent branches होती है तो देखिए दोनों opposite जा रही है मतलब normally r tree उपर से नीचे जाती है बट recurrent मतलब जो नीचे से उपर जाए तो देखिए ये भी नीचे से उपर जा रही है और इन two recurrent r trees of anterior tbl r tree इनका नाम क्या है these are anterior recurrent and posterior recurrent branch of anterior tbl r tree तो देखिए anterior and posterior these are two recurrent these are two recurrent branch of anterior tbl उसी तरह से एक r tree निकलती है हमारी posterior tbl से और वो भी होती है recurrent और उस recurrent r tree का नाम क्या है उसे बोलते है circumflex fibular r tree तो basically ये भी एक होगी circumflex fibular तो देखिए मैंने तोड़ा गुमा के बनाया है मतलब green वाली क्या है this is circumflex fibular r tree और basically ये भी क्या है एक टाइप से recurrent r tree है तो posterior tbl से कौन से recurrent निकलती है circumflex fibular r tree तो इस green वाली r tree का नाम क्या है this is circumflex circumflex fibular तो basically circumflex fibular किसे निकली ये निकली है हमारी posterior tbl r tree circumflex fibular किसे निकलती है posterior tbl से अब देखिए तीन r trees बिनाई anterior posterior and circumflex anterior posterior and circumflex ये तीनो r tree basically anasmus करती है inferior lateral genicular r tree की branches से तो basically 3 r tree है तो इससे भी 3 branches निकलेगी किसे inferior lateral genicular r tree से तो इससे भी हम 3 branches निकालते हैं तो ये first branch हुई इसने anasmus किया circumflex से ये second branch हुई इसने anasmus किया posterior से और ये third हुई इसने anasmus किया हमारी anterior tbl r tree से तो देखिए basically हमने इसका anasmus इस पढ़ लिया ये किससे anasmus करती है उपर की 3 branches anterior posterior and circumflex इन तीनों से anasmus करती है उपर वाला पढ़ लिया उपर वाली superior lateral genicular r tree ये किससे anasmus करती है ये anasmus करती है basically descending branch of lateral circumflex femoral r tree से उसके बाद देखिए हमें इन दोनों का anasmus इस पढ़ना है कि ये r tree और ये r tree branch from femoral r tree और आगे जाके ये दो branches देती है उपर वाली branch anasmus होगी हमारे लिए उपर वाली branch किससे anasmus होगी superior medial genicular r tree से ये नीचे वाली branch किससे anasmus होगी ये anasmus होगी inferior medial genicular r tree से तो basically ये r tree क्या है इस r tree का नाम क्या है this is descending genicular branch this is descending देखिए आपके लिए पूरा अनasmus होगी बिलकुछ सिंपल होगी अभी सारा एकदम वीडियो के लाश्ट में हम पूरा का एकदम explain करेंगे सारा का सारा अभी तो क्या है हम थोड़े पार्ट में बता रहे हैं कि पहले ये पढ़ना है ये पढ़ना है फिर लाश्ट में पूरा ओवराल बता रहेंगे वीडियो के लाश्ट में देखिए ना अड़क्टर हाइटर से लेके इंगवाइन लिगामेंट इन दोनों के बीच पूरी के पूरी फिमरल आर्टरी तो है जो उपर वाली होगी इसे बोलते है आर्टिकुलर ब्रांच नीचे वाली को बोलते है सेफनेस ब्रांच मतलब कि डिसंडिंग जेनिकुलर आर्टरी नीचे जाएगे जब दो पार्ट में डिवाइड होती है इन दो पार्ट के भी सेपरेट नाम है इसका नाम क्या होगा this is the safeness branch this is safeness branch और यह उपर वाली क्या होगी this is articular branch तो इसका नाम इसको कहां लिखे है तो basically इसको मैं blue pen से लिक रहा हूँ क्योंकि अलग से देखे वह भी सारा यहां पर mix up हो गया है तो इस artery का नाम जो यह वाली artery है ना उपर वाली नीचे वाली का नाम safeness branch है उपर वाली का नाम यहां लिक रहा हूँ में blue pen से इसका नाम होगा this is articular branch this is articular branch अब articular branch होगी तो देखिए हमने near about सारे anosmosis पढ़ लिए हैं अब देखिए अब आते हैं overall कि basically अब हमें पूरा overall समझते हैं इसको कैसे हम tips पर करें सबसे पहली बात हमने external iliac artery draw की जैसे ही external iliac artery ने inguinal ligament cross किया क्या बन गई femoral artery फिमरल artery ने जैसे ही adductor hightus cross किया क्या बन गई poplital artery और पोपलिटल artery आगे जाके two parts में divide होती है एक होती anterior tbl artery एक होती posterior tbl artery ओके अब हमें पढ़ना है genicular anasmosis या फिर इसी का दूसरा नाम है this is anasmosis anasmosis around knee joint अब देखिए हमने पूरी आलट्री पढ़ ली तो हमाई दिमाग में आया हमें पढ़ना क्या है anasmosis around knee joint तो basically knee joint मतला poplital fossa poplital fossa knee joint में ही तो होता है knee joint के posterior side होता है तो बैसिकल्ई किसमें anasmosis पढ़ना है poplital artery में तो हमारा interest किसमें था? only poplital artery में था femoral में था और नही subscribing anterior पॉष्टीयर तीवियल में था तो हमने क्या पढ़ी poplital artery की 4 brans Чज पढ़ी 4 branches कौनसी एक होगी superior medial genicular artery तो एक पढ़ी हमने superior medial genicular artery एक पड़ी हमने inferior medial genicular artery एक पड़ी हमने superior lateral genicular artery एक पड़ी हमने inferior lateral genicular artery यह चार arteries पड़ी अब हमने दिमाख लगाया कि basically चार arteries तो आपस में तो anasmos करेगी of course common सी बात है तो यह चारो arteries तो आपस में तो anasmos करेगी बट यह चारो ब्रांचेश basically femoral artery की branches से भी anasmos करती है and anterior and posterior tebal artery की branches से भी anasmos करती है तो अब हम क्या करेंगे अब हमारा first step वही सबसे पहले हम इन चारों artery को आपस anasmos कराएंगे तो देखिए उपर से एक branch निकाली देखिए न ये क्या है this is superior medial genicular artery इससे एक branch निकाली और इससे भी एक branch निकाली और ये दोनो superior और inferior superior medial and inferior medial दोनो anasmos कर गई उसी तरह से एक branch इससे निकाली और एक branch इससे निकाली और basically ये दोनों भी आपस में anasmos कर गई कौन-कौन सी lateral superior lateral and inferior lateral ओके तो हमने basically फोपलिटल artery की 4 branches को तो आपस में anasmos करा दिया अब हमारी बारी आई कि हम इन 4 branches को femoral and anterior and posterior tibial anterior tibial and posterior tibial और femoral इन 3 artery की branch से कैसे anasmos करा आए तो देखिए हमें उसके लिए क्या पढ़ना पढ़ेगा femoral artery की branch सारी की सारी पढ़नी पढ़ेगी anterior and posterior tibial की पढ़नी पढ़ेगी जो की anasmosis में participate करती है सबसे पहले हम बात करते हैं femoral artery की तो देखिए femoral artery के में पढ़नी है दो branches कौन सी एक पढ़नी है profunda femoris artery एक पढ़नी है descending genicular branch ओके क्योंकि profunda femoris and descending genicular ये दोनों participate करती है हमारे genicular anasmosis में मतलब क्या कि जो superior lateral genicular artery होती है ये anasmosis करती है किस से descending branch of lateral circumflex femoral artery से अब ये क्या है तो देखिए इसको पढ़ने के लिए हमने profunda femoris artery को deeply पढ़ा deeply मतलब profunda femoris artery आगे जाके तीन branches देती है तीन branch कौन सी होगी एक होगी lateral circumflex femoral artery LCFA एक होती है medial circumflex femoral artery MCFA और एक होती है four perforating branches दी जार four perforating branches जो प्रोभन्दा femoris artery और आपको पताऊगा कि medial circumflex आगे जाके three parts में three branches देती है transverse ascending and acetabular branch okay transverse branch ascending branch and acetabular branch वैसे ही lateral circumflex femoral artery three branches देती है ascending transverse and descending और जो descending branch of letters recovlex होती है basically ये नीचे जाके anasmos होती है किस से superior lateral genicular artery से तो basically इस artery का हमने populator artery के अलावा मतलब हमने पढ़ाना कि populator artery की branch खुद से तो anasmos करती ही है बस उपर खुद से तो करेगी ही उसके बाद हमें पढ़ना क्या है कि other arteries other कौन सी artery से participate sorry other कौन सी artery से anasmos करेगी तो हमने इसका पढ़ लिया ये किस से anasmos करती है superior lateral genicular artery ये anasmos करती है descending branch of lateral circumflex femoral artery से उसके बाद हमने पढ़ा नीचे वाली का कि basically inferior lateral genicular artery ये किस से anasmos करती है तो ये anasmos करती है anterior and posterior प्रे वाल्टी की बांचे से उस एक बांच का नाम क्या है circumflex fibular artery और basically circumflex fibular artery this is the ये भी क्या है ये भी एक type से recurrent artery ही है क्योंकि ये भी नीचे से उपर जा रही है तो हमने inferior lateral genicular artery का anasmos पढ़ लिया anterior and posterior tbl artery से उसके बाद अब हाए हम इस side medial side तो medial side दो arteries पढ़ी है हमने superior medial genicular and inferior medial genicular artery तो देखिए superior वाली anasmos करती है superior और inferior दोनों की दोनों anasmos करेगी किस से descending genicular branch descending genicular branch किसकी descending genicular branch वो femoral artery तो देखिए descending genicular branch इन दोनों के लिए आगे आके दो पार्ट देती है मतलब दो branches देती है एक होगी articular branch जो कि यहां लिख दिया है articular branch एक होती है हमारे पास safeness branch articular branch anasmos होगी superior medial genicular artery से and safeness branch anasmos होगी inferior medial genicular artery से तो हमने सारा का सारा पढ़ लिया है और basically आपकी book में क्या लिखा होगा अगर आप book पढ़ेंगे तो आपको book में इसी पूरे part को four part में divide कर रखा होगा तो four part कौन से होगे देखिए यह यार रखना यह lateral है यह medial है lateral मतलब इस साइड क्या होगी हमारी fibula bone होगी medial मतलब इस साइड क्या होगी tibia bone होगी और उपर femur तो होगी ही उपर के साइड femur होगी lateral side fibula होगी medial side क्या होगी tibia होगी तो हम बुक की बात करना है थे, कि बुक में क्या दे रहा होगा, अगर आप बुक पढ़ेंगे तो बुक में क्या है, इसको चार पार्ट में डिवाइड कर रहा है, ऐसे, तो देखिए हमने भी चार पार्ट में डिवाइड कर दिया, देखिए न, ये यलो पेंस है, हमने भी superior medial genicular artery anasmosis करेगी this is the articular branch of descending genicular arteries है, नीचे वाली कौन सी होगी inferior genicular artery, मतलब वही 4 arteries के लिए इस पूरे को 4 पार्ट में divide कर दिया 1, 2, 3 and 4 ओके, तो आपने समझी लिया होगा कि तो यह सरकसर था हमारे पास, genicular anasmosis अगर आपको कोई भी problem है वीडियो में तो आप हमें comment section में comment कर सकते हैं और हाँ, एक important announcement अगर आपको मेरा एक काम अच्छा लगता है जो भी मैं आपके लिए video बनाता हूँ तो आप channel को donate कर सकते हैं तो देखिए, donate के 3 method है सबसे पहरा है paytm, second वाला है google pay और third वाला है paypal तो मैं किया मैंने paytm number नीचे description में दे रखे हैं google pay number भी मैंने नीचे description में दे रखे हैं और उसके लाव paypal की जो भी id है वो मैंने नीचे description में लिख रखी है तो आप इन 3 methods के थूँ payment कर, मतलब donate कर सकते हैं और देखिए मैं पूरे के पूरे चार्ट को वीडियो के last में डाल दूगा और नीचे मेंने description में facebook link भी दे रखा है तो वहाँ से भी आप पूरा चार्ट डाउनलोड कर सकते हैं